हलो स्टुडेंट्स वेल्कम टू जेकेटोपर्स सो यहां पर आपके लिए जीकेप यहां पर आके लिए जीकेप बॉर्ड बटालियन की ट्लास जो है यहां पर आ जुकी है तो जल्दी से students जो है join हो जाईए यहाँ पर क्यूंकि यह जो class है बहुत important रहने वाली है मैंने आपको काफी बार जो है हमारी gk की class होती है तो मैंने आपको बताया है काफी बार कि हमारी जो है जो boys का return रहने रहता है उसकी यहाँ पर जो है revision चल रही है तो कोई भी यह बोलेगा नहीं कि मैं यह repeat question हो रहे है ठीक है सबसे पहले आपको starting सही मैं यह बोलती हूँ कि हमारे जो है यहाँ पर वीजन चलती है तो चल यह start करते हैं first question है जो हमारा उससे पहले अगर आप channel पर नए है तो channel को subscribe कीजिए और साथ का bell icon ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी कोई update आए तो सबसे पहले आप तक वो notification पूंच सके तो first question आपका आगया which of the following canals was built by king zainul abidin साथ साथ में answer मुझे दीजिएगा ठीक है तो क्या होगा इसका सही answer निमिल लिखित में से आपको उस राजा का नाम बताना है जिसने जो है यहाँ पर canals बनाया है बनाया था ठीक है तो वो है आपका option कौन सा a जारकुल canals ठीक है option a जो है यह आपका बिलकुल सही answer हो जाएगा next question कर लेते हैं which canals draws water from in the river कौन सा canals जो है वो in the river के पास जो है यहाँ पर draw है आपके पास option दीए है ठीक से option a जो है यह बिलकुल आपका सही answer हो जाएगा ठीक है यहाँ पर जो कंसा canals है ठीक से next हम कर लेते हैं राजमाश of which place is famous for its superior taste and quality जहाँ पर बताया है आपको की जो राजमा जो है वो कहां कौन सी जगा के जो यहाँ पर taste और quality में भी यहाँ पर super है फेमस हैं कौन सी जगा के पता होगा सबको option a अखनूर b बदरवा c नुब्रा and option d आपके पास आ जाता है शोपियान ठीक है तो option आपका जो सही है वो है बी बदरवा के जो है यहाँ पर राजमा राजमा खाते है न दोगरे लोग जो है वो तो खाते होंगे राजमा चावल सबको पत दरवा के taste or quality में भी next करें लेते हैं वीर इन जमो एंड कश्मीर is the इंडो डच प्रोजेक्ट फौर मश्रूम डवल्लप्मेंट established कहां पर जमु एंड कश्मीर के कहां पर जो है ये प्रोजक्ट शुरू किया है किसके लिए जो यहां पर क्या करेंगे मश्रूम जो है डेवलप करेंगे ओप्शने देखिए सुंभल B दलगाम C पैट गैमपोरा D है आपके पास हैरन आपका जो से ही अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ओप्शन D हारन नेक्स्ट कर लेते हैं दि टुलिप गार्डन औफ कश्मीर इस सिचुएटेड अड दी फूट हिल्स औफ विच आफ दी फॉल्विंग टुलिप गार्डन जो है वहां पर आपको बताना है कि टुलिप गार्डन कश्मीर में कहां पर है अड दी फूट हिल्स के हिसाब से आपको यहां पर बताना है ए है जबरवान माउंटेन बी है शिवालिक माउंटेन सी पीर पंजाल माउंटेन and ओप्शन D है आपके पास आपका जो सही आंसर है जबरवान माउंटेन जो है यह आपका बिलकुए सही आंसर हो जाएगा नेक्स कुशन कर लेते हैं हाई देंसिटी प्लांटेशन स्कीम आट जैन पूरा इन शोपियान डिस्टिक is implemented for the production of which fruit यहां पर बताया गया है कि एक हाई देंसिटी प्लांटेशन स्कीम जो है यहां पर जैन पूरा में जो है यहां पर शुरू की है जो कि शोपियान डिस्टिक पढ़ती है यह जो है implemented है for the production of कौन से फ्रूट से option A है पिकान नट B is apricot C is plum and option D है आपके पास apple ठीक है तो आपका जो सही answer है वो हो जाएगा आपका सही answer option D is the apple ठीक है next है आपके पास which of the following horticulture crops is grown in Jammu and Kashmir निमन लिखित में से कौन सी जो यहां पर फसल बतानी है जो horticulture में Jammu and Kashmir में यहां पर उगती है ग्रो होती है A. apples B. pear C. plums यहां D. all of these तो वो है आपके पास option A is the apples जो है वो horticulture fustles है next है आपके पास Jammu irrigates its region from which of the following canal systems A. Ranbir canal system B. prataap canal system C. ravitavii irrigation complex and option D है all of the above सही आंसर आपका option D all of the above तो next question है आपका पुल्वामा डिस्टिक is most famous for the production of which agriculture product ठीक है कौन सी खेतिवाडी का product है कौन सा है वो पुल्वामा डिस्टिक का बताना है आपको जो बहुत ही famous है वो है आपका option A is the saffron ठीक है saffron जो है ये बहुत ही मतलब most famous है पुल्वामा डिस्टिक की जो यहाँ पर इसकी production होती है ठीक है ठीक है next कर लेते है what is are mostly grown during summer in Ladakh summer season में अगर देखा जाए तो कौन सा जो है यहाँ पर किस चीज की यहाँ पर फसल उगाई जाती है Ladakh में बतानी है आपको तो वो हो जाएगी आपके option B is the बारले ठीक है बारले जो है यह कहाँ पर उगाई जाती है Ladakh में कौन से सीजन में summer during the summer season next question है आपके पास अमरी सुनहरी शिरीन फिर्धोस और वेराइटिस of वट कल्टिवेटीड इन जामो एंड कश्मीर तो जल्दी से अब इसका answer बताईए मुझे आमरी सुनहरी शिरीन फिर्धोस जो है यह किसकी वेराइटी है option A देखिए apple की B apricot की C rose की and option D है आपके पास almond की तो यह है किसकी वेराइटी is apples की ठीक है clear कोई doubt यहाँ पर होगा तो बता दीजिएगा next question है आपके पास which of the following is the main fruit producing producing district in the valley valley में आपको यहाँ पर बताना है कि कौन सा fruit जो है यहाँ पर produce होता है कौन सी district में main fruit बताया है तो वो है आपका option A देखिए सिर्नगर D है बारा मुला C है सामबा and option D है आपके पास कुलगा सही answer क्या हो जाएगा option B is the बारा मुला के बारा है कौन सा केनाल है ऑप्शन बी इस दी नूर नूर केनाल जो है यह क्या करता है रिवर जेलम के पास है नेक्स्ट कुछन है आपके पास विच अमंग दी फॉल्विंग इस नौत ट्रू इनमें से निमें लिखित में से कौन सा जो है स्टेट्मेंट सही नहीं है तो वो हो जाएगी आपकी कौन से स्टेट्मेंट सही नहीं है ऑप्शन सी सुंभाल केनाल राज वाटर फ्रॉम रिवर जनाब ठीक है नेक्स्ट कुछन है आपके पास अब आपको बताना है कि निमें लिखित में से कौन सी ट्रिबूटरी इंदस रिवर की नहीं है तो वो हो जाएगी आपकी कौन सी ओप्शन डी इस विशाव क्लियर नेक्स्ट कुछन कर लेते हैं विच इस दी लार्जेस्ट सोर्स ओफ इरिगेशन इन जम्म एंड कश्मीर का जो है लार्जेस्ट सोर्स बताना है ए कैनाल है बी वेल्स है ओप्शन आ जो है यहाँ पर कैनाल है लार्जेस्ट सोर्स इरिगेशन किसका है यह कैनाल का कों सा है कैनाल क्लियर नेक्स्ट कोछन है आपका यहां पर जम्मू में जो लोग रहते हैं उनको पता होगा कि नर्वाल जो एरिया है वो कहां पर पढ़ता है बताईएगा और यहां पर बोला है कि नर्वाल इन जम्मू hold importance for किस चीज़ के लिए importance है largest saffron producing area है यहां agri export zone for apples यहां फिर terminal mandi with electronic option तो आपका जो सही answer हो जाएगा वो हो जाएगा option C is the terminal mandi and electronic option next question है जम्मू and कश्मीर is the largest producer of किस चीज़ का जो है जम्मू and कश्मीर largest producer है apple, saffron, walnut यहां all of these तो आपका जो सही answer हो जाएगा वो है आपका option D all of these next question है जम्मू and कश्मीर is the leading producer of which of the following crops कौन सी फसल जो है यहां पर जम्मू and कश्मीर में produce होती है rubber, saffron, wheat या millets तो वो है आपकी option B saffron saffron कहां पर जो है यह फसल जो है यहां पर होती है कहां पर तो वो मुझे comment session में बताइएगा कि saffron की जो फसल है वो कहां पर होती है जम्मू and कश्मीर में कहां पर ठीक है next question है which of the following is the oldest canal in the कश्मीर valley used for irrigation जो use करते हैं irrigation के लिए oldest canal बतानी है आपको कश्मीर वैली की option A मर्टन केनाल B शकुल केनाल C जैनिगर केनाल and option D है लालकुल केनाल आपका सही answer option A मर्टन केनाल जो है यह आपका बिलकुल सही answer है next question कर लेते हैं the कश्मीर animal husbandry department was established by the then maharaja and Jammu and कश्मीर in the air ठीक है आप वो कब जो है animal husbandry जो department है वो कब established हुआ था जब यहांपर क्या था जब महाराजा यहांपर थे ठीक है तो वो है आपका option is the C 1927 1927 में establish हुआ था Animal Husbandry Department जम्म इन कश्मीर में ठीक है कब? 1927 में यहाँ पर बोला गया है कि जम्मू में जो है यहाँ पर कब establish हुआ था Animal Husbandry Department तो वो हुआ था option D is the 1982 में याद रखिएगा जम्म इन कश्मीर में कब? 1927 में जम्मू में जो है यहाँ पर कब establish हुआ था? 1928 वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है सबसे पहले वीडियो को लाइक कीजिए जो चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है इस विच लाइफ स्टॉक फॉम्स दी मेजर टूरिस्ट अट्रेक्शन इन नुब्रा आफ लादाख ठीक है? तो आपका जो सही आंसर है वो हो जाएगा option D डबल हम्म्ट कैमल के लिए जो है यहाँ पर टूरिस्ट आते हैं नुब्रा के लिए जो है ठीक है नुब्रा कहाँ पर है लदाख में next question है there is a tremendous growth in the poultry industry in public sector, the private sector as the small scale industry या बोथ A and B the public sector and private sector option D is the both A and B यह आपका सही आंसर हो जाएगा next कर लेते हैं what is the major means of transportation in most of the religious place of Jammu and Kashmir तो क्या मतलब है आपको बताना है means of transportation in the most of the religious place of Jammu and Kashmir तो वो होगा आपका option A, Equeness next question है आपका which one is the not contract pair आपको यहाँ पर जो pair है बनाया गया है यहाँ पर कौन सा सही नहीं है तो वो है आपका option C याक गदी जो है यह आपका बिलकुल यहाँ पर गलत है ठीक है option आपका जो है C सही आंसर हो जाएगा ठीक है next question है आपके पास which livestock breeding firm is established at both Carbu in Kargil district option is D, Equine next is where is the department of animal husbandry setup in Ladakh जल्दी से बताएं इसका अंसर की animal husbandry का जो department है वो setup किया है Ladakh में कहाँ पर option A ले, करगिल, चुहोत या दिहार तो वो है आपका option A ले में ठीक है next question कर लेते हैं last question जो आपका आज का है what is the local name of yag cheese made by the chungpa tribe of Ladakh that is gaining popularity local name बताना है आपको yag cheese का जो बनाया गया है chungpa tribe ने ठीक हैं तो इसका जो सही answer हो जाएगा वो क्या हो जाएगा option C is the शूर्पी ठीक हैं तो ये थे आज के हमारे JKP border battalion के बहुत important question so video अच्छी लगी हो video को like कीजिए video को share भी कीजिए और जादा से जादा ये बच्चों तक पहुंचाईए ठीक है share करके जादा से जादा ये बच्चों तक पहुंचाईए clear तो कहीं पर भी डाउट आता है आप यहां पर हमें टालिग्राम पर पूछ सकते हैं किसी भी कोशन में अगर आपको डाउट आता है या कमेंट सेशन में आप हमें बता सकते हैं बाकी जो है टालिग्राम का चैनल आपको description box में मिल जाएगा वहाँ पर जाके आप उसको join कीजिए तो चलिए मिलते हैं next class में तब तक के लिए ख्याल रखे bye bye, take care